हेलो मेरे प्यारे बच्चों, this is your Krushi ma'am और आज मैं जो वीडियो बना रही हूँ ये रिगार्डिंग आपके अलर्ट के ऊपर है। अम, ऐसा काफ़ी सारे न्यूज़ आ रहे हैं कि लिंक एक्टिवेट हो चुका है, वेबसाइट क्रैश हो रहा है, मतलब अभी तक रिजल्ट आया भी नहीं है और काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने अपना धंधा चालू कर दिया है कि वेबसाइट क्रैश हो रहा है, वेबसाइट में लिंक एक्टिवेट हो चुका है रिजल्ट का। तो काफ़ी सारी फेक वेबसाइट्स, फेक यूट्यूबर्स आ रहे हैं ताकि आपका जो अभी वाला क्रूशियल टाइम है वो उनसे एडवांटेज ले रहे हैं, बेनिफिट ले रहे हैं। तो आपको इसमें नहीं पड़ना है। एंड uh, मुझे कैसे पता चला पर्सनली, तो uh, मुझे इंस्टाग्राम में बच्चों के डीएम्स आ रहे थे, स्क्रीनशॉट्स आ रहे थे कि देखो मैम लिंक एक्टिवेट हो चुका है, यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो मुझे ये सारी डिटेल्स पूछ रहे हैं। जैसे मैंने वीडियो बनाया था how to check your results, अगर आपने नहीं देखा है तो you can see that video, यहाँ पे आई बटन रहेगा, आप देख सकते हो। तो उसमें मैंने क्लियरली बताए हैं और वो सारे वेज uh, सारे ऑथेंटिक वेज है जहाँ पे आप अपने रिजल्ट्स चेक कर सकते हो। तो जो फेक वेबसाइट्स है, यहाँ पे जो फेक वेबसाइट्स मैं मेंशन करने वाली हूँ, वो सारी फेक वेबसाइट्स ने भी कुछ इस तरीके का इंटरफेस बना रखा है जहाँ पे बच्चे अपने जो क्रेडेंशियल्स है, अपनी जो डिटेल्स है वो डालेंगे और कुछ इसी तरीके का इंटरफेस उनको दिखेगा और उनको फ़र्क भी पता चलेगा नहीं कि ये ऑफिशियल है कि नहीं है। तो ये मैं अपनी कहानी नहीं बता रही हूँ, यहाँ पे मैं रियल बता रही हूँ कि यहाँ पे रियल बच्चों ने मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजे थे और मुझे जब पता चला, I was of course shocked कि इतना जल्दी तो मतलब कुछ है ही नहीं, कुछ अता पता ही नहीं है रिजल्ट्स का, और अचानक तो ऐसा कभी भी नहीं होता कि अचानक वो बोलेंगे कि रिजल्ट चेक कर लो। तो इसलिए मैंने थोड़ा रिसर्च किया तो पता चला कि ये सारी फेक वेबसाइट्स थी। और जब मुझे पता चला, मैं तभी के तभी टेलीग्राम के बच्चों को अलर्ट दे दिया था, राइट। टेलीग्राम बच्चे अगर देख रहे हो तो आपको तो अलर्ट कल रात को ही मिल चुका था, पर फिर मैंने सोचा कि टेलीग्राम वाले बच्चों को तो मिल गया alert, what about other students, क्योंकि ये जो स्कैम था ना, ये छोटा मोटा स्कैम नहीं है, इसमें हजारों बच्चों ने अपने डिटेल्स दे दिए और वो उसमें ट्रैप हो चुके हैं। मतलब वो सारी डिटेल्स वो फेक वेबसाइट्स के पास चली गई है, ठीक है। This is not a small thing, ये काफ़ी बड़ा इश्यू है। एंड इस जो ट्रैप, ये ट्रैप जो उन्होंने बनाया है, ये ट्रैप में एड्यूहैपियंस ना फंसे, इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो टेलीग्राम के बच्चों को तो पता है, पर यूट्यूब जो दूसरे जो यूट्यूब में बच्चे हैं उनको अलर्ट देने के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ, ताकि आप लोगों को भी पता चले कि यार क्या क्या चल रहा है इस दुनिया में। यहाँ पे काफ़ी सारे फेक यूट्यूबर्स अपने व्यूज़ के लिए तो बना लेते हैं, पर मतलब ऐसे ऐसे थंबनेल की हाँ रिजल्ट आ चुका, ऐसा भी नहीं कि आया है कि नहीं, क्या है कि नहीं, डायरेक्ट आ चुका, रिजल्ट आउट।
ठीक है, हम क्वेश्चन मार्क तो डाल रहे हैं, ये लोग तो direct result declared, result declare हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, लिंक एक्टिवेट हो चुके हैं, फेक वेबसाइट्स, वेबसाइट क्रैश हो चुका है, ये सारा सब कुछ देख के स्टूडेंट्स एकदम घबरा जाते कि यार सच्ची में आ गया है क्या, सच्ची में वेबसाइट क्रैश हो रही है क्या, कि मेरी वेबसाइट नहीं खुल रही है। तो ये सारे जो स्कैम हो रहे हैं फेक वेबसाइट्स का, ये सबसे आपको बच के रहना है। सो, यहाँ पे आप वेबसाइट देख सकते हो, this was the fake website जो cbse बनने का ट्राई कर रही थी, प्रिटेंड कर रही थी, और उन्होंने कुछ इस तरीके का इंटरफेस बनाया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कैसा इंटरफेस है। It is more और less similar to the CBSE GOV वाला वेबसाइट का इंटरफेस। तो वैसा ही यहाँ पे रिजल्ट वाला सेक्शन था और वो रिजल्ट के सेक्शन में बच्चों ने क्लिक किया और वहाँ पे पूछ रहे थे अपने डिटेल्स कि जैसे कि आपका एडमिट कार्ड का आईडी, डेट ऑफ बर्थ, फिर आपका रोल नंबर, स्कूल नंबर, ये सारी डिटेल्स आपको डालनी होती है। और आपका वो रिजल्ट लेने के लिए भी 500 या तो 1000 रुपया मांग रहे थे। मतलब वो ऐसा जो फेक वेबसाइट्स थे वो ऐसा बोल रहे थे कि ये ना अभी तक किसी को नहीं मिला, पर हम लोग अगर आपको सबसे जल्दी देंगे रिजल्ट, वो भी एकदम वो वाला रियल वाला रिजल्ट, तो आपको 500 या तो 1000 देना पड़ेगा। जबकि वो सब कुछ फेक था। मतलब बच्चे ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं और उसके बाद में पता चला कि ये तो सब कुछ स्कैम था। तो इसमें अराउंड सात हज़ार लोगों ने, मतलब सात हज़ार बच्चे इसमें ट्रैप हो चुके हैं और cbse के ऑफिशियल्स को कॉल लगाया गया था कि ऐसा क्यों पैसा मांग रहे हो, क्योंकि हर साल तो ऐसे ही फ्री में रिजल्ट देखा जाता है, तो यहाँ पे ये साल आपने ऐसा रूल क्यों बनाया। तो तब cbse के ऑफिशियल्स को पता चला कि ये सारा सब फेक वेबसाइट्स का स्कैम चल रहा है। एंड फिर पता भी लगाया कि ये वाली जो फेक वेबसाइट है ये किसने बनाई थी और ये सब केस चल रहा है इसके ऊपर। तो बस अगर आप भी वो बच्चे हो, आई होप कि आप वो बच्चे ना हो, पर अगर आपने भी ये फेक वेबसाइट के झंझाल में आके अपनी डिटेल्स दे दी है तो दोबारा अगर ऐसा कुछ भी होता है तो प्लीज़ मत उसमें जाना। और जो बच्चे ने नहीं दिए, यू आर सेफ, तो आगे अगर ऐसा कुछ भी आए, कोई भी मांगे, आपको नहीं देनी अपनी डिटेल्स, क्योंकि जो डिटेल्स है ये सारी, ये सारी पर्सनल डिटेल्स है, आपको कहीं पे भी किसी को भी नहीं देनी होती है ये सारी डिटेल्स, क्योंकि ये सारी डिटेल्स का मिसयूज हो सकता है। ठीक है, ये सब जो रिजल्ट का business, this is all business, तो ये सब बिजनेस चलाने के लिए ना ये सारे टेक्निक्स ये लोग करते हैं कि अपनी डिटेल्स मांग ले, वो डिटेल्स का कुछ भी मिसयूज हो सकता है, यू नेवर नो। तो never fall into this trap, ठीक है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, जो बोला जा रहा था बार बार कि सेवेंथ मई को डिक्लेयर होने वाला है, तो सेवेंथ में तो चला गया। एंड आप देख रहे हो स्कैम वालों का भी दिमाग की ऐसी न्यूज़ चल रही थी, फेक न्यूज़ के सेवेंथ मई को आएगा, इसलिए वो लोग ने अपना जो फेक वेबसाइट वाला रिजल्ट है वो भी सेवेंथ मई को ही डिक्लेयर किया।
अब नेक्स्ट डेट क्या बता रहे हैं, टेंथ में। अब वैसे फिर से सेम इंसिडेंट ना टेंथ में को भी होने वाला है, इसलिए मैं ये आज के आज ही वीडियो बना रही हूँ, ठीक है। मतलब इतने अर्जेंट बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि टेंथ में इज लाइक परसों, टेंथ में को फिर से ये स्कैम होने वाला है, क्योंकि टेंथ में अभी मार्केट में चल रहा है, टेंथ में को रिजल्ट आएगा और मुझे ये बात में ज़रा भी सच्चाई नहीं लग रही है। तो आप इतना ये हाइपर हो ही मत, ठीक है। टेंथ वाले बच्चे एज वेल एज ट्वेल्थ वाले बच्चे, टेंथ में को मुझे नहीं लगता है कि रिजल्ट आएगा। अ, ऐसा भी अ, आ रहा है न्यूज़ में कि अ, जो सेक्रेटरी है cbse के, अ, त्रिपाठी, अनु, अनुराग त्रिपाठी, राइट, तो उन्होंने अ, ऐसा बातचीत में एक इंटरव्यू में बोला था कि फिफ्टींथ मई के अराउंड ही रिजल्ट आएगा, फिफ्टींथ मई के आजू बाजू हो सकता है। या तो देखो, अगर मैं पर्सनली बोलूँ तो मुझे लगता है कि थर्टींथ से फिफ्टींथ के बीच में रिजल्ट आएगा। हो सकता है कि class 10 एंड क्लास 12 का रिजल्ट एक साथ डिक्लेयर कर दे, जैसे पिछले बार हुआ था, तो ऐसा हो सकता है, ठीक है। आपको ज़्यादा हाइपर नहीं बनना है। ये जो नारा लगा के रखा है सब यूट्यूबर्स वेबसाइट्स ने, इसमें आप प्लीज़ मत आइए। अपनी डिटेल्स तो किसी को भी नहीं देनी है। एंड अगर कोई ऑथेंटिक सोर्स है, जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था, ऑथेंटिक सोर्स से कोई भी न्यूज़ आती है सबसे पहले आपको टेलीग्राम में मिल जाती है, जैसे कल मैंने टेलीग्राम में डाल दिया था। तो ऐसी ही न्यूज़ के लिए आप फॉलो कर सकते हो टेलीग्राम को, ठीक है। Link will be there in the description, वहाँ से आपको ही फ़ायदा होने वाला है, ऐसा कुछ हम प्रमोशन नहीं कर रहे, तो अगर आपको वो करना हो तो कर सकते हो। सेकेंड थिंग, मैंने स्टेप्स अच्छे से बताए हैं, तो वो वीडियो ध्यान से देख लेना, सब बच्चों के लिए है। वही वीडियो में मैंने ऑथेंटिक सोर्सेज डाले हैं, वही वे से आपको देखना है, ठीक है, वही वे से आपको देखना है, ना ही कोई फेक वेबसाइट में जाना है या कोई भी अलग से कोई भी फेक यूट्यूबर्स के चैनल पे आप देखो ये क्राइटेरिया, पासिंग रूल, ये सब प्लीज़ मत देखना। अभी तक cbse ने ऑफिशियली कुछ नहीं बोला है, जो भी ये सब न्यूज़ चल रही है it is according to a fake circular, जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था, फेक सर्कुलर बनाया गया था आठ पेज का, जो cbse ने बनाया ही नहीं है, समझ रहे हो। तो ये सब फेक चीज़ें हैं, आपको विश्वास नहीं करना है, ठीक है। तो अभी मैं यही एंड करना चाहती हूँ वीडियो को, मुझे सिर्फ यही आपको बताना था, ज़्यादा कुछ ऐसा मैं ये हवा की बातें नहीं करना चाहती हूँ, ज़्यादा आपको ये नहीं करना चाहती कि हाइपर बना दूँ कि नहीं नहीं रिजल्ट तो आ सकता है, रिजल्ट तो आ सकता है। जो मुझे रियल लग रहा है वो मैं आपको बताने आई हूँ यहाँ पे, ठीक है। It is just to make you cool down, क्योंकि रिजल्ट को थोड़ा सा और टाइम है यार, थोड़ा सा और टाइम है। दिन और रात सिर्फ आप रिजल्ट के बारे में प्लीज़ मत सोचो, दिस इज़ योर टाइम जहाँ पे आप class 10 की स्टडीज़ पे ध्यान दे सकते हो, ठीक है, दूसरी चीज़ों पे भी ध्यान दे सकते हो। तो इसमें आपको पूरा फोकस नहीं लगाना है, रिजल्ट आएगा तभी आ जाएगा, इतना क्यों सोचना है, राइट। आपने मेहनत की, आपको जो नहीं अच्छा लगता था सब्जेक्ट उसमें भी आपने मेहनत करके वो पेपर लिखा, you did your best, you did your hundred percent, right. मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा बच्चा है जो जानबूझ के मेहनत नहीं किया और बाद में बोल रहे कि यार नहीं नहीं मैंने तो मेहनत किया है, ऐसा तो कोई नहीं है। सभी ने मेहनत किया है, राइट। किसी ने ज़्यादा किया, किसी ने कम किया है, पर मेहनत तो की है ना, तो उसका फल तो ज़रूर मिलेगा। तो ज़्यादा सोचना नहीं है हमें, ठीक है। Just cool down, don't overthink, everything will be fine. And uh, कुछ भी आता है तो हम सबसे पहले आपको बता देंगे, तो उसका आप टेंशन मत लो कि मेरे से कोई नोटिफिकेशन मिस हो जाएगा, वो मिस नहीं होगा, ठीक है। Everything will be fine. Krushi ma'am is here ना, बस चलो, bye everyone, take care, cool down, bye.
Download the app now.